मलाइका अरोरा को कही रियालिटी शो में जज की रूप में जाना जाता है जिसमें इंडियास बेस्दा आंसर और जलक तिखलाजा शामिल है। अभिनेत्री मॉडल मलाइका अरोरा शनिवार 2 अप्रेल 2022 को पूने में एक फैशन इवेंट से मुंबई लॉट रही थी। वह अपनी रेंग जोवर में थी और उनका ड्राइवर गाड़ी चला रहा था और उनके साथ उनका बॉडिगाड भी था। वे मुंबई पूने एक्स्प्रेस वे पर गाड़ी चला रहे थे। रास्ते में एक बस और एक टूरिस्ट गाड़ी के टकर हो गई। और वह रेंग जोवर से जा टकरा है। उनकी रेंग जोवर एक्स्प्रेस वे पर तीन गाड़ीों से टकरा गई। स्वभाग्या से एक मंडसे नेता जो उसी दिशा में यात्रा कर रहे थे। उन्हें नवी मुंबई के अपॉलो अस्पताल ले गए। उनके सिर पर चोटे आई थी और उनका CT स्कैन करवाना पड़ा। उनके सभी रिपोर्ट नॉर्मल थे लेकिन डॉक्टरों ने उन्हें एक दिन के लिए अस्पताल में रहने के लिए कहा। और अगर अगले दिन वह ठीक हो जाती है तो उसे चुट्टी दे दी जाएगी। अगले दिन क्योंकि वह सिर की चोटों को छोड़कर सिर्थ ही इसलिए उन्हें चुट्टी दे दी गई। स्थानिया पुलिस ने प्रात्मी की दर्ज कर ली है और मामले की जाच कर रही है। उनकी चोटे जल्दी ठीक हो जाएगी। 38 साल की मलाइका ने 2016 में सलमान खान के भाई अर्बास खान से तलाक ले लिया था। उनका 19 साल का बेटा है जिसका नाम अर्हान खान है। मलाइका अपने से 12 साल चोटे अर्जुन कपूर को डेट कर रही है। उनके बॉइफ्रेंड अर्जुन कपूर उनकी देखभाल के लिए उनके घर पहुंचे। मलाइका की बेहन और उनकी बेहन के पती भी उनके घर पहुंचे। मलाईका की ब Keeping Door मलाईका की बडुम मलाईका की बůग